श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्तजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। Shri Garga Sanhita के माधुर्य खंड से आज हम भगवान श्री कृष्ण के उस दिव्य बाल लीला कथा का श्रवण करेंगे, जहाँ भगवान श्री कृष्ण वरुण लोक जाकर नन्द बाबा को सुरक्षित वृंदावन ले आते हैं और गोप गोपियों के आग्रह करने पर भगवान श्री कृष्ण समस्त गोप गोपियों को वैकुण्ठलोक के दर्शन कराते हैं और अपने परम दिव्य भगवत स्वरूप के भी दर्शन कराते हैं। यह अति सुंदर दिव्य लीला कथा है जो इस प्रकार से प्रारंभ होती है। श्री नारद जी कहते हैं, एक दिन की बात है, नंदराज एकादशी का व्रत करके द्वादशी को निश्चित काल में ही ग्वालों के साथ यमुना स्नान के लिए और जल में उतरे। वहाँ वरुण का एक सेवक उन्हें पकड़कर वरुण लोक में ले गया। मैथिलेश्वर उस समय ग्वालों में कोहराम मच गया। तब उन सबको आश्वासन दे भगवान श्रीहरि वरुणपुरी में पधारे और उन्होंने सहसा उस पुरी के दुर्ग को भस्म कर दिया। करोड़ों सूर्यों के समान तेजस्वी श्रीहरि को अत्यंत कुपित हुआ देख वरुण ने तिरस्कृत होकर उन्हें नमस्कार किया और उनकी परिक्रमा करके हाथ जोड़कर कहा। वरुण बोले, श्री कृष्ण चंद्र को नमस्कार है। परिपूर्णतम परमात्मा तथा असंख्य ब्रह्मांडों का भरण पोषण करने वाले गोलोकपति को नमस्कार है। चतुर्व्यूह के रूप में प्रकट तेजों में श्री हरि को नमस्कार है। सर्वतेज स्वरूप आप परमेश्वर को नमस्कार है। सर्वस्वरूप आप पर ब्रह्म परमात्मा को नमस्कार है। मेरे किसी मूर्ख सेवक ने यह पहली बार आपकी अवहेलना की है, उसके लिए आप मुझे क्षमा करें। परेश भूमन, मैं आपकी शरण में आया हूँ, आप मेरी रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, यह सुनकर प्रसन्न हुए भगवान श्री कृष्ण नंद जी को जीवित लेकर अपने बंधुजनों को सुख प्रदान करते हुए ब्रजमंडल में लौट आए। नंदराज के मुख से श्रीहरि के उस प्रभाव को सुनकर गोपी और गोप समुदाय नंदनंदन श्री कृष्ण से बोले, प्रभु, यदि आप लोकपालों से पूजित साक्षात भगवान है तो हमें शीघ्र ही उत्तम वैकुण्ठलोक का दर्शन कराइए। तब उन सबको लेकर श्री कृष्ण वैकुंठ धाम में गए और वहाँ उन्होंने ज्योतिर्मंडल के मध्य में विराजमान अपने स्वरूप का उन्हें दर्शन कराया। उनके सहस्त्र भुजाएं थी, किरीट और कटक आदि आभूषणों से उनका स्वरूप और भी भव्य दिखाई देता था। वे शंख, चक्र, गदा, पद्म और वनमाला से सुशोभित थे।
असंख्य कोटि सूर्यों के समान तेजस्वी स्वरूप से वे शेष नाग की शैया पे पौढ़े थे। चवर डुलाए जाने से उनकी शोभा और भी दिव्य जान पड़ती थी। ब्रह्मा आदि देवता उनकी सेवा में लगे हुए थे। उस समय भगवान के गदाधरी पार्षदों ने उन गोपगणों को सीधे करके उनसे प्रणाम करवाकर उन्हें प्रयत्नपूर्वक दूर खड़ा किया और उन्हें चकित सा देख वे पार्षद बोले, अरे वंचरो, चुप हो जाओ, यहाँ वक्रता ना दो, भाषण ना करो। क्या तुमने श्री हरि की सभा कभी देखी नहीं है? यही सबके प्रभु देवादिदेव साक्षात भगवान स्थित होते हैं और वेद उनके गुण गाते हैं। इस प्रकार शिक्षा देने पर वे गोप हर्ष से भर गए और चुपचाप खड़े हो गए। अब वे मन ही मन कहने लगे, अरे, ये ऊँचे सिंहासन पर बैठा हुआ हमारा श्री कृष्ण ही तो है। हम समीप खड़े हैं तो भी हमें नीचे खड़ा करके ऊँचे बैठ गया है और हमसे क्षण भर के लिए बात तक नहीं करता। इसलिए व्रत से बढ़कर ना कोई श्रेष्ठ लोक है और ना उससे बढ़कर दूसरा कोई सुखदायक लोक है, क्योंकि ब्रज में तो यह हमारा भाई रहा है और इसके साथ हमारी परस्पर बातचीत होती रहती है। राजन, इस प्रकार कहते हुए उन गोपों के साथ परिपूर्णतम प्रभु भगवान श्रीहरि ब्रज में लौट गए। इस प्रकार से आज की ये सुंदर दिव्य कथा यहीं संपन्न होती है। कथा श्रवण करने के लिए आपका धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।